Hello everyone, welcome to our YouTube channel ITI education. IT pass विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर निकलकर आ रही है ISRO की ओर से। ISRO की अलग अलग यूनिट में जो अपकमिंग टेक्नीशियन बी की रिक्रूटमेंट आने वाली है, फाइनली उसका ऑफिशियल टेंडर रिलीज हो गया है गाइस। तो इस वीडियो में बने हुए रहिएगा, मैं आप सभी को सारा डिटेल बताऊंगा। बहुत ही अच्छी खबर, बहुत ही गुड न्यूज़ आप सभी के लिए निकल कर आ रही है। तो सभी से रिक्वेस्ट रहेगा वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा गाइस। और बाद बाकी मैं आप लोग को बता देता हूँ अपने website I T education dot com के बारे में। तो आप सभी I T education dot com website पे विजिट कर लीजिएगा, यहाँ पे सारा अपडेट प्रोवाइड कराया जाता है। तो आप सभी रेगुलरली चेक कीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं जो भी अभी रिसेंटली में वैकेंसी आया हुआ है या जो भी कैंपस प्लेसमेंट या प्रीवियस पेपर हो गया यहाँ पे अवेलेबल हो गया है, तो आप सभी इस वेबसाइट पे चेक कर लीजिएगा गाइज। अब चलिए मैं आप सभी को डिटेल बताता हूँ इसी के बारे में, और ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है आप सभी के लिए, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा एक प्यारा सा। तो गाइस सबसे पहले जान लीजिए टेंडर के बारे में। टेंडर मतलब ये होता है कि किसी भी विभाग में जो वैकेंसी आता है उससे पहले डिपार्टमेंट क्या करती है, एक सीबीटी टेंडर रिलीज़ करती है। टेंडर मतलब ये होता है कि एक ऑफिशियल पीडीएफ रिलीज़ करती है जिसमें बहुत सारे डिटेल मेंशन रहता है। तो मोटा मोटी ये जान लीजिए कि इसमें बहुत सारे जो आईटी कंपनी होती है जिनके पास जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है, बहुत सारे आईटी कंपनी आप लोग नाम सुनते होंगे, टीसीएस का नाम सुनते होंगे, इन्फोसिस हो गया, या कोई भी और भी जो एजेंसी है जो आप लोग का ऑनलाइन आईटी से रिलेटेड है वो इसमें भाग लेती है। ये सभी कंपनी इसमें अप्लाई करती है। उसके बाद इसमें इनका कुछ प्रोसेस होता है, बिडिंग प्रोसेस होता है, जो बिडिंग बोली लगती है जिसमें जो कंपनी जीतती है उनको टेंडर मिल जाता है। उसके बाद उनके उसके बाद वो सारा कंपनी का जिम्मा हो जाता है, फॉर्म भरवाना हो गया हो, उसका एडमिट कार्ड रिलीज़ करना हो, एग्ज़ाम कंडक्ट कराना हो, आंसर की रिलीज़ करना हो, रिजल्ट रिलीज़ करना हो, सारा जिम्मेदारी जवाबदेही उस कंपनी का हो जाता है गाइस। तो इसके लिए विभाग जो है वो टेंडर रिलीज़ करती है, इसका मतलब यही होता है गाइस। तो ऑलरेडी मैंने इससे पहले एक आईओसीएल का भी बताया था, जो टेक्निकल अटेंडेंट का जो रिक्रूटमेंट आने वाला है उसका भी टेंडर कंप्लीट होने वाला है, वो भी आप लोग का इस साल रिक्रूटमेंट देखने को मिलेगा, technical attendant IOCL pipeline division में, ये बात आप लोग को ध्यान देना है। और ये जो अभी टेंडर आउट हुआ है ये ISRO की ओर से यहाँ पे ये जो टेंडर है आउट हुआ है गाइज। तो जैसे ही ये टेंडर कंप्लीट होगा इसमें भी आप लोग को वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। और अनुमान ये बताया जा रहा है कि जुलाई अगस्त सितंबर के बीच में आप लोग को ये वैकेंसी देखने को मिल सकता है टेक्नीशियन बी का। मैं आप लोग को यहाँ पे नीचे में दिखाऊंगा, ये बहुत ही लगभग 40 पेज या 41 पेज के आसपास का ये पीडीएफ है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे अलग अलग पोस्टों के लिए अलग अलग यहाँ पे रिक्वायरमेंट आने वाला है गाइज। और बात करूँ तो आप लोग को पता है कि ISRO का अलग अलग जगहों पे अलग अलग यूनिट है, जैसे कि आप लोग का स्पेस एप्लीकेशन सेंटर हो गया अहमदाबाद हो गया, या सतीश धवन स्पेस सेंटर हो गया, या विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर हो गया, नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर हो गया। तो ये आप लोग का अलग अलग यूनिट की ओर से आप लोग को वैकेंसी देखने को मिलेगा गाइज। तो यहाँ पे देखिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कौन कौन से पोस्ट पर यहाँ पे रिक्वायरमेंट आने वाला है। और यहाँ पे मैं आप लोगों को पहले आईटीआई वालों के लिए दिखाऊंगा, टेक्नीशियन का जो वैकेंसी आने वाला है उसके बारे में बताऊंगा। उसके बाद यहाँ पे कुछ अन्य का भी दिखा दूंगा जो वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा रिक्वायरमेंट का गाइज।
तो बहुत ही गुड न्यूज़ है गाइस, आप सभी के लिए वेट कर रहे थे और इस साल भी आप लोग का वैकेंसी बहुत देखने को मिलेगा, तो आप सभी इसके लिए रेडी रहिएगा, तैयार रहिएगा। तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिएगा कौन सा रिक्रूटमेंट है। तो देखिए यहाँ पे साइंटिफिक या technical library assistant category and में देख सकते हैं टेक्नीशियन या ड्राफ्टमैन कैटेगरी में। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन पेपर डिटेल ये बताया गया है। तो यहाँ पे देखिएगा टेक्नीशियन भी हो गया या ड्राफ्टमैन भी हो गया। आप लोग का रिटन टेस्ट में कुल 80 एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा जाएगा, डेढ़ घंटे का आप लोग का समय मिलेगा। सही उत्तर के लिए एक मार्क्स मिलेगा, निगेटिव उत्तर यहाँ पे पॉइंट थ्री थ्री मार्किंग का यहाँ पे निगेटिव उत्तर रखा गया है गाइस। और ये जो रिटन टेस्ट का जो सब्जेक्ट रहेगा वो आप लोग का ट्रेड के आधार पर रहेगा, यानी कि आप जिस ट्रेड से फॉर्म भरेंगे उस ट्रेड का करिकुलम बेस्ड पे यहाँ पे रहने वाला है गाइस। और यहाँ पे आ, पास क्राइटेरिया भी बताया गया है कि रिटन टेस्ट में अनरिजर्व कैटेगरी को कितना मार्क्स लाना होगा, टोटल 80 मार्क्स में से 32 मार्क्स लाना होगा। वहीं पे रिजर्व कैंडिडेट को 80 में से 24 मार्क्स यहाँ पे लाना होगा गाइस। तो ये पास क्राइटेरिया बताया गया है। बात बाकी यहाँ पे आ, कुछ अन्य रिक्वायरमेंट भी आने वाला है, मैं वो अभी आप लोगों को दिखा देता हूँ कौन सा रिक्वायरमेंट यहाँ पे और भी देखने वाला दे, आप लोगों को देखने को मिलेगा। वो देखने को मिलेगा साइंटिस्ट का देखने को मिलेगा, इंजीनियर का देखने को मिलेगा रिक्वायरमेंट टेक्नीशियन के अलावे। उसके बाद यहाँ पे आ, कुछ अन्य पोस्ट भी निकलेगा। यहाँ पे देखिएगा एडमिनिस्ट्रेटिव का निकलेगा, अकाउंट्स का निकलेगा, परचेस का निकलेगा, स्टोर ऑफिस का ऑफिसर का निकलेगा, ये सभी रिक्वायरमेंट आएगा। तो मेनली रूप से आप सभी यहाँ पे अपर डिवीज़न क्लर्क का भी हो गया, असिस्टेंट का हो गया। तो मेरा ये है कि जितने भी आईटी वाले हैं सभी तैयार हो जाएगा इस, और बहुत सारा यहाँ पे रिक्वायरमेंट देखने को मिलेगा अलग अलग यूनिट की ओर से। बाद बाकी कुछ नॉन टेक्निकल पे तो वैकेंसी आएगा ही आएगा, जैसे कि जूनियर पर्सनल असिस्टेंट हो गया, स्टेनोग्राफर हो गया, ये सभी भी आएगा। लेकिन हम लोग का फोकस रहेगा टेक्नीशियन बी पे। तो आप सभी तैयार हो जाएं, जितने भी आईटीआई होल्डर है आप सभी इसी के अकॉर्डिंग तैयारी करते रहें। और जैसे ही इसका टेंडर कंप्लीट होता है आप लोग का वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। और अनुमानित ये बताया जा रहा है अगस्त, जुलाई या सितंबर के आसपास में आप लोग का ये रिक्रूटमेंट देख सकता है। और अलग अलग यूनिट की ओर से रिक्रूटमेंट आएगा, तो धीरे धीरे करके निकलता है अलग अलग यूनिट का यूनिट का एक ही बार में नहीं आता। आप लोग देखे होंगे इससे पहले भी चुनाव से पहले आया था तो अलग अलग यूनिट करके ही आया था। तो आप सभी इसके लिए तैयार रहिएगा गाइस। और ये एक छोटा सा अपडेट था, बाद बाकी अपना तैयारी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखें। मिलूंगा नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।